तो आ चुका Exercise 3.3 के क्वेश्चन सेवंथ में क्या दे रखा है हमें, tan pi by four plus x, ये हमारी main line, tan pi by four minus x, ये किसके प्रूव करना है हमें, equal one plus tan x upon one minus tan x के होल स्क्वायर, मतलब दोनों का एक ही स्क्वायर, ठीक है। इसको हम अलग अलग करके भी लिख सकते हैं कि वन प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर अलग अपॉन में वन माइनस टेन एक्स का होल स्क्वायर अलग, कैसे भी लिख सकते हैं, अलग अलग करके लिखो या एक ही ब्रैकेट लगा के दोनों के एक साथ ही ऊपर स्क्वायर लगा दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम लोग ले लेते हैं एल एच एस, हमें प्रूव करना है ये वाली चीज, इस चीज को सॉल्व करके। तो इस चीज को सॉल्व करेंगे, ये हमें क्या दे रखा है टेन, तो मैंने देखा pi by four plus x है, तो मैं इसको क्या ए प्लस बी नहीं ले सकता, पाई बाय फोर तो मैंने मतलब क्या लिया, पाई बाय फोर की वैल्यू ए ले ली और बी को मैंने एक्स के इक्वल रखा, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ टेन ए प्लस बी, क्योंकि मेरा फॉर्मूला है भाई टेन ए प्लस बी का, टेन ए प्लस बी, नीचे मैं ले लूंगा tan A minus B, tan A minus B, क्योंकि मैंने देखा ए दोनों में सेम आ रहा है, बी भी दोनों में सेम आ रहा है, सिर्फ प्लस और माइनस का है, तो मैं मेरे पास दोनों फॉर्मूले प्लस का भी है माइनस का भी है, तो मैं दोनों के फॉर्मूले लगा दूंगा। तो टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला, जब यहाँ पे प्लस हो तो ऊपर भी प्लस आएगा, मतलब tan A plus tan B upon में one minus tan A into tan B, ठीक है। और टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होगा, जब यहाँ पे प्लस था तो ऊपर प्लस नीचे माइनस, और जब यहाँ पे माइनस हो तो ऊपर माइनस नीचे प्लस, और बाकी same to same tan A minus tan B upon में one plus tan A into tan B, ठीक है। तो यही का यही हम लोग इसमें पुट कर देंगे। तो ए क्या है इधर हमारे पास पाई बाय फोर, बी क्या है एक्स, तो यही की यही चीज हम लोग पुट कर देते हैं ए और बी के साथ। तो यहाँ पे क्या है टेन ए प्लस बी, मतलब ऊपर वाला फॉर्मूला लगाएंगे, मेन लाइन के नीचे नीचे वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो ऊपर क्या है tan A plus B, tan A की वैल्यू क्या है पाई बाय फोर, बी की वैल्यू क्या है एक्स, मतलब tan A plus tan B upon में वन माइनस, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं one minus tan pi by four into में टेन एक्स। अब ऊपर वाला tan A plus tan B क्या है tan pi by four plus tan B की वैल्यू क्या है एक्स, तो ये ऊपर वाला हो गया, ये हमारी मेन लाइन है ही सही, अपॉन में नीचे वाला फॉर्मूला क्या है इसका tan A minus tan B, तो टेन ए की वैल्यू क्या है pi by four minus tan B की वैल्यू क्या है एक्स, अपॉन में वन प्लस टेन ए, ए की value pi by four into में टेन बी, बी की वैल्यू एक्स। इसको थोड़ा अच्छे से अलग से समझो, ठीक है। यहां से मैं दोबारा बताता हूं क्योंकि ये बहुत कम बच्चों को समझ में आता है, ठीक है। तो ये हमें दे रखा है tan A plus B upon में टेन ए माइनस बी, और मुझे दोनों के फॉर्मूले पता है। टेन यहाँ पे लिख लेते हैं, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है ऊपर में tan A plus tan B अपॉन में one minus tan A into tan B, ठीक है। और टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है, टेन ए माइनस बी का क्या फॉर्मूला होता है, यहाँ पे प्लस था ना तो यहाँ पे प्लस और नीचे माइनस, अब यहाँ पे माइनस है तो ऊपर भी माइनस और नीचे प्लस, बाकी same to same, tan A minus tan B upon में one plus tan A into tan B. तो यही दोनों फॉर्मूले हमें अपॉन में डाल के इन दोनों में पुट करने हैं। ए प्लस बी का फॉर्मूला ये रहा, ए माइनस बी का फॉर्मूला ये रहा, दोनों को अपॉन में डालना है। तो सिंपल सी चीजें हम लोग पहले देख लेते हैं। ऊपर वाला फॉर्मूला, ऊपर क्या है tan A plus tan B, और इधर हमें ए की वैल्यू क्या दे रखी है पाई बाय फोर, बी की वैल्यू क्या है एक्स, क्योंकि हमने अभी माना था, ठीक है। ए और बी की वैल्यू हमें यहाँ पे गिवन थी, ए की वैल्यू पाई बाय फोर और बी की वैल्यू एक्स, तो यही हम लोग इधर डाल लेते हैं। तो यहाँ पे क्या है सबसे पहले हमारे पास टेन ए, ए की value pi by four plus tan B, B की वैल्यू एक्स अपॉन में one minus tan A pi by four into tan B, ठीक है। ये हमारी मेन लाइन हुई ये वाली, इसके नीचे वाला फॉर्मूला ए माइनस बी वाला लगाएंगे अब, तो यही चीज हमने नीचे भी कर दी, tan A minus tan B, ठीक है, ये वाला formula tan A minus B का, tan A minus tan B, tan पैंतालीस, ठीक है, पैंतालीस बोलो पाई बाय फोर बोलो एक ही बात है, माइनस टेन बी, क्योंकि पाई बाय फोर पाई की वैल्यू वन एट्टी डालो तो फोर से काटोगे तो पैंतालीस ही आएगा, मतलब टेन पैंतालीस माइनस का टेन बी अपॉन में one plus tan A tan B, ये लिख दिया मैंने। अब मैं इनकी वैल्यू पुट कर लेता हूँ, मतलब पहले तो इनको यहाँ पे सीधी ला के नीचे वाले को उल्टा कर देता हूँ। सबसे पहले मतलब देखो रैशनल, मतलब उल्टा करना है हमें, ऊपर वाला सिंपल सा मेन यहाँ पे लिख दो tan pi by four plus tan x upon में दे रखा है हमें one minus tan pi by four into में टेन एक्स। तो मतलब ऊपर वाला मैंने सबसे पहले पूरा का पूरा यहां उतार दिया, अब ये जो नीचे वाला है ना इसको इंटू में उल्टा करके लिखेंगे, ये इस पूरे को इंटू में, ये नीचे है ना तो ये ऊपर चला जाएगा, one plus tan A, A की value pi by four into tan B upon में ये tan A minus tan B ऊपर है तो ये नीचे आ जाएगा टेन ए माइनस का टेन बी, ठीक है। तो अब जहां जहां पाई बाय फोर दिख रहा है पाई बाय फोर को हटा के डिग्री में करो, मतलब पैंतालीस डिग्री लिखो। तो देखा मैंने यहाँ पे टेन पाई बाय फोर है, मतलब क्या है टेन पैंतालीस डिग्री प्लस टेन एक्स है ही सही हमारे पास, अपॉन में one minus one minus tan पैंतालीस डिग्री इंटू में टेन एक्स, ठीक है, into one plus tan, one plus tan पैंतालीस डिग्री, टेन पैंतालीस डिग्री इंटू में टेन एक्स अपॉन में टेन पैंतालीस minus tan x, ये हो गया हमारा। अब टेन पैंतालीस की वैल्यू मुझे पता है वन होती है, तो वन पुट करते जाओ। यहाँ पे है टेन पैंतालीस तो वन प्लस टेन एक्स है ही सही, अपॉन में वन माइनस टेन पैंतालीस की value one, one into tan x tan x ही होता है, तो ये मैंने टेन एक्स लिख दिया, इंटू में वन प्लस टेन पैंतालीस की वैल्यू इंटू टेन एक्स, तो टेन पैंतालीस की value one, one into tan x tan x ही होगा, अपॉन में टेन पैंतालीस वन होता है minus tan x, tan x, तो ये हो गया। ठीक है, तो अब मैंने देखा ये वाला इंटू में, क्योंकि ऐसी सिचुएशन आने के बाद हम दोनों को इंटू कर लेते हैं, ऊपर वाला ऊपर से इंटू हो जाता है, नीचे वाला नीचे से इंटू हो जाता है। मैंने देखा यहाँ पे वन प्लस टेन एक्स है, यहाँ पे भी वन प्लस टेन एक्स है, तो ये क्या हो गया वन प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर अपॉन में one minus tan x into में वन माइनस टेन एक्स, तो ये क्या हो गया वन माइनस टेन एक्स का होल स्क्वायर। और जब ऊपर भी स्क्वायर नीचे भी स्क्वायर, तो मैं इसको एक ही बार में स्क्वायर करके नहीं लिख सकता कि भाई one plus tan x upon में वन माइनस टेन एक्स और इसका पूरे का स्क्वायर, और यही हमारा आर एच एस है। ठीक है, यही हमें प्रूव करना था। देखो लो एक बार, ये हमें प्रूव करना था one plus tan x one minus tan x उसके अपॉन में है और पूरे का होल स्क्वायर। तो यहीं पे हमारा Exercise 3.3 का क्वेश्चन सेवन भी कंप्लीट होता है।